Hi my little one. Well, यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं। मैं इन वर्ड्स को रीड करूँगी, आपने ध्यान से इन वर्ड्स को सुनना है। You will not repeat after me, मेरे पीछे पीछे रिपीट मत करना, सिर्फ सुनो। Yes, cry, very. Yes, cry, very. अब ये थ्री वर्ड्स में आपने देखा कुछ कॉमन है। कॉमन मतलब कुछ ऐसा कुछ सेम रिपीट हो रहा हो इन सारे वर्ड्स में, कोई ऐसा लेटर जो रिपीट हो रहा हो। ये लेटर वाई यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी लेटर वाई है। वाई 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 है ना, और डिफरेंट डिफरेंट जगह पर है, अलग अलग जगह पर है। अब दोबारा सुनो, यस, क्राई, वेरी। जब मैंने ये वर्ड बोला यस, तो यहाँ पर वाई की साउंड य आई, जो हम हिंदी में करते हैं ना य, यहाँ पर य की साउंड आई इस वर्ड में, वाई की साउंड य जैसी आई, य, यस। यहाँ पर कौन सी साउंड आई? क्राई, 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 आई। ये जो लेटर है आई, इसकी साउंड आ रही है क्राई। यहाँ पर कौन सी साउंड आ रही है? वेरी, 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 ई की साउंड, ये जो लेटर ई है इसकी साउंड आ रही है। अब यहाँ पर भी वाई, यहाँ पर भी वाई, यहाँ पर भी वाई, कभी य साउंड आ रही है, कभी आई, कभी ई। ये कैसे हो गया? कब different different sound different different जगह पर, क्योंकि जब हमने ये लेटर की साउंड पढ़ी, दिस इज ब, जब ये लेटर की साउंड पढ़ी ह, स, हम्म, हमने जब भी ये लेटर्स किसी भी वर्ड्स में पढ़े तो हम, हमने हमेशा इसकी साउंड सेम ही देखी, लेकिन इस लेटर की साउंड, इस लेटर वाई की साउंड डिफरेंट डिफरेंट क्यों हुई? कभी वाई, कभी आई, कभी ई, क्योंकि इस लेटर वाई के कुछ रूल्स होते हैं। अब ये रूल्स मैं आपको इजी करके समझाती हूँ। द फर्स्ट रूल इज, जब भी लेटर वाई किसी भी वर्ड के स्टार्टिंग में हो या फिर किसी वर्ड के सेंट बीच में हो, लाइक ये वर्ड है, ये वर्ड लिखा है लेयर। अब यहाँ पर लेटर वाई स्टार्टिंग में है, इस वर्ड में लेटर वाई सेंटर में है, बीच में है। तो इन दोनों वर्ड्स में हम वाई की साउंड य बोलेंगे, य। जब भी लेटर वाई स्टार्टिंग में हो, वर्ड के स्टार्टिंग में या वर्ड के बीच में हो, तो इसकी साउंड आएगी य। Now let's read rule number two and rule number three. अब इन दोनों वर्ड्स में जो वाई है letter, letter Y, letter Y last में है और यहाँ पर लेटर वाई की साउंड आ रही है आई और यहाँ पर लेटर वाई की साउंड आ रही है ई। क्राई, आई, वेरी, ई। अब ये कैसे पता चले कि कब हमने आई साउंड बोलनी है, कब ई साउंड बोलनी है? इसके लिए ध्यान से सुनना। क्या करेंगे, आपने देखना है लेटर वाई से पहले जो भी वर्ड लिखा है, लेटर वाई से पहले कितनी साउंड है। अगर वन साउंड है, सिर्फ वन साउंड, तो हम आई साउंड देंगे। लेटर वाई की साउंड आई की बन जाएगी। कैसे? जैसे इस वर्ड में लेटर वाई से पहले है क्र, क्र। मैं आपको दोबारा समझाती हूँ। ये है क्र। वाई से पहले सिर्फ एक ही साउंड है क्र, तो इसलिए इस क्र के बाद कोई कोई और वर्ड नहीं लिखा, क्र के बाद सीधा वाई है। क्राई वर्ड में क्र के बाद सीधा वाई है, तो हम इसलिए इस वाई की साउंड देंगे आई की। क्र आई, क्राई। इसको हम बोलेंगे ऐसे क्र आई, क्र आई, क्राई। लिखेंगे वाई और बोलेंगे आई, ठीक है। अब इस वर्ड में very, this is rule number three. अब वाई लेटर लास्ट में है, लेकिन वाई से पहले देखते हैं कितनी साउंड्स हैं। वे, ए, वे, र, it means Y letter से पहले वे र, एक वे साउंड है, एक र साउंड है। वे र ई, वेरी, तो इसलिए वाई की साउंड हो जाएगी ई की साउंड। अगर किसी वर्ड में वाई लेटर से पहले वन से ज़्यादा साउंड है, प्लस वन, वन से ज़्यादा साउंड है, तो हम वाई लेटर की जो साउंड है वो ई बन जाएगी, ई। इस केस में क्या था, वाई से पहले सिर्फ एक साउंड थी क्र, तो हमने वाई की साउंड आई बना दी, cry, very. Now let's do more examples to understand these rules better. हम कुछ और एग्जाम्पल्स करते हैं। अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जिनमें वाई की साउंड य है या वाई की साउंड आई है या वाई की साउंड ई है। Let's learn how.
ओके, अभी हमने लर्न किया कि अगर किसी वर्ड में लेटर वाई स्टार्टिंग में हो तो उसकी साउंड य होती है और अगर बीच में हो तब भी य होती है। Now let's read these words. य, ए, ये, यस। स्टार्टिंग में है वाई तो हम य बोलेंगे। य, ए, ये, ट, येट। स्टार्टिंग में है वाई तो हम य बोलेंगे। य, एल, यल। य, एल, यल, ओ, yellow, yellow. Now this is a sight word, ये एक साइट वर्ड है, इसको हम पूरा रीड करेंगे और स्टार्टिंग में वाई है तो हम य बोलेंगे। यू, योर, ये दोनों साइट वर्ड्स हैं। अब ये वर्ड में वाई बीच में आ रहा है, सेंटर में, तो हम यहाँ पर वाई की साउंड देंगे य, और ये वर्ड को हम साउंड से रीड नहीं कर सकते। ये वर्ड है beyond, because this is B, वैसे तो ब ए बे हो जाएगा, लेकिन ये साइट वर्ड है, आता है बी य ओ यो न यॉन्ड, यॉन्ड, बियॉन्ड, बियॉन्ड। नेक्स्ट, अब ये भी साइट वर्ड जैसा ही है, लेयर, लेयर, यहाँ पर भी य बोलेंगे क्योंकि वाई सेंटर में आया। लॉयल, य साउंड आई, लॉयल। स्टार्टिंग में वाई है तो य, अ, य, म, यम, यम। तो कोई भी वर्ड के अगर वाई स्टार्टिंग में है तो य साउंड देगा। Now let's read I sound, के वाई की साउंड आई जैसी कब होती है। लेटर वाई की साउंड आई तभी होगी जब वाई से पहले सिर्फ एक साउंड होगी, एक साउंड प्लस वाई होगा तो हम वाई की साउंड बोलेंगे आई जैसी। अब वाई से पहले कितनी साउंड है? क्र, तो इसको हम बोलेंगे आई, क्र आई, क्राई, ड्र आई, ड्राई, फ्राई, ट्र आई, ट्राई, फ्ल आई, फ्लाई, स्क आई, स्काई, व आई, वाई, श आई, शाई, म आई, माई, ब आई, बाय। हमने यहाँ पर आई क्यों बोला? क्योंकि आई से पहले सिर्फ वन साउंड है। यहाँ पर आई से पहले सिर्फ वन साउंड है, ब। यहाँ पे आई से पहले सिर्फ वन साउंड है, हम्म। यहाँ पे आई से पहले सिर्फ वन साउंड है, श। यहाँ पे टू लेटर्स लिखे हैं लेकिन हम साउंड इसको वन ही गिनते हैं, वन, श, वह, वन साउंड, स्क, वन साउंड, फ्ल, वन साउंड, ट्र, ये ट्र, वन साउंड, फ्र, वन साउंड, ड्र, वन साउंड, क्र वन साउंड। आई वाई से पहले जब भी वन साउंड होगी तो हम आई बोलेंगे। नेक्स्ट, अब हम देखते हैं कि हम वाई को ई कब बोलते हैं। जब किसी वर्ड में वाई लास्ट में हो लेकिन वाई से पहले वन से ज़्यादा साउंड्स हो तो हम वाई की जो साउंड होगी वो ई बोलेंगे। लेट्स चेक हियर. व ए वे र, तो ये हो गई वे हो गई वन साउंड, र हो गई सेकेंड साउंड, वे री, तो वाई बन जाएगा ई, वेरी। नेक्स्ट, अब यहाँ पर तो कितनी सारी साउंड्स हैं वाई से पहले। फ, अ, अगर हम इसको वन साउंड कंसिडर करें, फ, न, ये सेकेंड हो गई, फन, फिर ये क्या बन जाएगा ई, फनी। नेक्स्ट, स, अ, स, ये वन साउंड हो गई, न, ये सेकेंड साउंड हो गई, स, न, सन, ई, सनी। नेक्स्ट, ब, न, ई, बनी, बनी। म, ए, मैं, वन साउंड, न, सेकेंड साउंड, ई, मैनी। नेक्स्ट, ब, ओ, ब, ड, ये वन साउंड, ड हो गई सेकेंड साउंड, तो ये बन गया ई। वन से ज़्यादा साउंड है तो हम वाई की साउंड को बोलेंगे E, body, body. Now this is a sight word, story, story. र वन साउंड हो गई, ए नेक्स्ट साउंड हो गई, न थर्ड साउंड हो गई। यहाँ पे तो थ्री साउंड्स आ गई वाई से पहले, तो ये है, यहाँ पर हम वाई को बोलेंगे ई, रेन ई, रेनी। पप ई, पपी। इल, सिल ई, सिली। नेक्स्ट, ट व टुअ ए न एन ट, टुअ हो गया वन साउंड, एन हो गया सेकंड साउंड, ट हो गया थर्ड साउंड, ट्वेंट ई, ट्वेंटी, तो यहाँ पर वाई की साउंड ई हो जाएगी, ट्वेंटी। थ अर थर ट थर्टी, थर्टी। और फॉर ट फोर्ट ई, फोर्टी। वाई से पहले बहुत सारी साउंड है इसलिए वाई को हम ई बोलेंगे, फोर्टी। ई फिफ्ट फिफ्ट ई फिफ्टी। सिक्स सिक्स्ट सिक्सटी। सेव सेव एन सेवन ट ई सेवेंटी। नेक्स्ट, च इम चिम नी चिमनी, वाई की साउंड ई आ जाएगी, chimney. Now let's quickly revise these words again. Now please repeat after me.
Yes, yet, yell, yellow, you, your, beyond, layer, loyal, yum, cry, dry, fry, try, fly, sky, why, shy, my, buy, very, funny, sunny, bunny, many, body, story, rainy, puppy, silly, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, chimney. Now watch this video again and understand कि लेटर Y की साउंड य कब होती है, I कब होती है और E कब होती है। Bye bye for now.